फार्म प्रबंधन, क्या आपका फार्म प्रबंधन ऐसा होना चाहिए जिससे आपको बचत हो? किसान साथियों, मैं बार-बार कहता हूं कि बचत भी एक आमदनी है। फार्म प्रबंधन की इस सीरीज़ में आज हम बात करेंगे ब्रश कटर की। ब्रश कटर के फ़ायदे क्या हैं, मैं इस पर बात करूंगा और आपको दिखाऊंगा कि किस प्रकार ब्रश कटर न केवल आपका समय बचाता है बल्कि आपके पैसे भी बचाता है। किसान साथियों, आप सबका हार्दिक स्वागत है Amazing Kisan के यूट्यूब चैनल में और मैं हूं डॉक्टर अनिल कुमार त्यागी। आप थोड़ा नज़र दौड़ाइए कि मेरे फार्म पर कि ये कैसा घास है और किस तरह से मैंने पौधों के आसपास सफाई की हुई है। किसान साथियों, ये हैं जोनी, जो मेरे सहायक हैं और मेरे फार्म पर काम करते हैं। इन्हें लगभग चार से पाँच महीने हो गए मेरे साथ काम करते हुए। और ये है मेरा ब्रश कटर। ये देखिए, ये ब्रश कटर है और इस ब्रश कटर के कई अटैचमेंट आते हैं, जिनमें से एक है ये घास काटने के लिए। ये जो आप तार देख रहे हैं, आपने अभी तक देखा होगा कि ये तार सफ़ेद और हरे किस्म का आता है। ये दो किस्म का तार होता है। एक आप देखिए ध्यान से कि ये एक तरह से गोल नहीं है, ये चकोर है। मुझे पता चला कि इसकी लाइफ ज़्यादा होती है और ये अधिक समय तक काम करता है। और ये मेरे जो सहायक हैं, इन्होंने भी बताया कि बाबूजी अब की बार जो है ना, जो ये आप तार लाए हैं, इससे ये बहुत इसकी लाइफ है और ये बहुत चलता है। अब हम इसको ब्रश कटर से चलाएंगे और आप देखेंगे कि जो ऊपर का घास है ये सब कटकर यहीं गिर जाएगा और हमारे खेत को एक बहुत अच्छी कार्बन का कार्बन भी मिलेगी। जी, ये घास यहीं पे सड़ जाएगा, क्योंकि हम वेस्ट डिकम्पोजर डालते रहते हैं, उससे भी सड़ेगा और घास से हमें फ़ायदा ही फ़ायदा होगा। देखिए, ये फोर स्ट्रोक इंजन वाला है, ब्रश कटर मैंने लिया था और मैंने ये Sprayman अहमदगढ़ से मंगाया था। Sprayman एक बहुत ही फेमस कंपनी है, उनके पास इसके दो मॉडल हैं, एक है ये उनका लोकल इंजन और एक है इनका होंडा इंजन। दोनों में प्राइस में काफ़ी डिफरेंस था। तो जब मैंने अपना कितना कार्य करना है, कितना अधिक कार्य है, ये समझकर उनसे बात की, जो हर्ष गर्ग हैं इसके कंपनी के जो मालिक हैं, उन्होंने मुझे बताया कि त्यागी जी आप ये हमारा फोर स्ट्रोक का लोकल वाला ले जाइए, जो मुझे अट्ठारह हज़ार पाँच सौ रुपये में पड़ा था। अब मैं आपको दिखाता हूँ कि ये कैसे काम करता है और इसके बाद इसमें क्या अच्छाई है और क्या इम्प्रूवमेंट करने के साधन है वो भी मैं बताऊँगा। देखिए, ये मैं आपको स्टार्ट करता हूँ।
दिखाओ यहाँ पर। अब ये देखिए ये किस प्रकार घास काटता है। साथियों, ये मेरा लगभग आठ बीघे का डेढ़ एकड़ का बाग है पूरा, जिसमें अमरूद हैं। और इसमें ये जो हमारे सहायक हैं ये दो दिन लगाते हैं इस घास को काटने में। ये देखिए कितना अच्छा घास कट गया। और मैंने आपको ये भी बताया था कि ये देखिए यहाँ तक मैं इसकी कैनोपी तक इसकी सफाई करवाकर इसमें मैंने खाद लगवाया था। और जिस दिन मैंने सोचा कि ड्रिप डालकर मैं ड्रिप चलाऊंगा तो उसके अगले ही दिन खाद डालने के अगले ही दिन बारिश हो गई। खाद डालने के बाद मैंने इसमें जीवामृत भी डलवाया था, लगभग दो दो लीटर मैंने जीवामृत डलवाया था। और अब आप देखिए ये पौधे कैसे चल रहे हैं। ये श्वेता का पौधा है और मैं इसका एक अमरूद भी आपको दिखाऊंगा। ये देखिए किसान साथियों, ये जून 2019 की प्लांटेशन है और ये देखिए ये श्वेता अमरूद है जिस पर लगे हुए हैं। कुछ मैं अमरूद छोड़ता हूँ। किसान साथियों, ये जो ब्रश कटर है ये आप Sprayman की वेबसाइट पर देख सकते हैं और कई कंपनियों का आता है। मैं ये नहीं कहता कि आप Sprayman का ही ब्रश कटर लो, आप किसी भी कंपनी का कर सकते हैं। ध्यान ये रखना है कि इसमें ये जो तार हैं, ये अगर आप ये स्क्वायर वाला यूज करोगे, जो कि अमेजन की वेबसाइट से मैंने मंगाया था एक बंडल, और ये मेरा बहुत चल रहा है। और इसको देखिए, ये यहाँ पर आपको इतना बड़ा तार रखना है जब आप लगाएंगे कि यहाँ पर ये इसके पास न जाए, इसमें टच नहीं होना चाहिए। और ये फोर स्ट्रोक इंजन है, इसे पकड़ने में और चलाने में कोई भी मुश्किल कठिन काम नहीं होता, वज़न भी अधिक नहीं है, बहुत आसान है चलाना। और ये देखिए, ये इसकी तेल का जो एक वो है टैंक है, ये लगभग मेरा पूरे आठ बीघे में डेढ़ से दो लीटर तेल लग जाता है। और ये इसे दो दिन आराम से काटता है, कोई जल्दबाजी नहीं है। और अब तक मुझे इसमें कोई शिकायत नहीं नज़र आई है। हाँ, जो मुझे इसमें समस्या आई है वो आज मैं आपको बताता हूँ। अभी तक मुझे इसमें दो समस्याएं आई हैं। किसान साथियों, जब मेरे को ये तार बदलना पड़ा तो आप देखिए इसमें ये लॉक हैं और मैं इन लॉक को हटाऊंगा और ये बाहर आ जाएगा। ये देखिए, तो जब मैंने पहली बार तार लगाई तो मुझे ये नहीं समझ आया कि ये तार कैसे लगती है। इसके लिए Sprayman वालों ने अभी मुझे कोई इसके साथ में कोई लिटरेचर नहीं दिया था और नहीं पता था। हो सकता है उन्होंने कहीं लिखा हुआ हो और मुझे न पता चला हो, लेकिन इस पर आप देखेंगे यूट्यूब पर तो बहुत सारे पड़े हुए हैं। ये अलग-अलग किस्म के आते हैं। ये इसके तार का वो है जिस पर हम तार लपेटते हैं और इसका एक तरीका होता है प्रॉपर तरीके से। तो मैं Sprayman वाले हर्ष गर्ग जी से ये कहना चाहूँगा कि इसकी एक वीडियो के तार कैसे बदलते हैं और इसमें क्या सावधानी रखनी है, इस पर बनाएं तो हमें इसे प्रयोग करने में और भी आसानी होगी।
किसान साथियों, बहुत ही आसान है, आप इसे निकालिए, तार लगाइए और इसको धीरे से, यहाँ पर देखिए ये कट हैं, यहाँ पर तार लगाना पड़ता है, ये इसके लॉक हैं, इसको थोड़ा दोनों तरफ से दबाएंगे और ये हो गया और आप काम शुरू कर सकते हैं। दूसरा, मुझे इसमें क्या प्रॉब्लम आई है कि जो इनकी मुझे जब इसमें तेल बदलने का था वो मुझे नहीं मिला और उसके लिए मुझे हर्ष गर्ग जी से दोबारा कांटेक्ट करना पड़ा। जैसे ही मैंने उनको मैसेज दिया, उनका पाँच मिनट में आंसर आया और उन्होंने मुझे बताया कि इसके तेल में क्या सावधानी रखनी चाहिए। किसान साथियों, इसके दो मॉडल हैं उनके पास में, एक है होंडा इंजन के साथ में जो इससे लगभग दस हज़ार रुपये महंगा है। होंडा का इंजन की अपनी क्वालिटी होती है, लेकिन मैंने ये इनके अपने इंजन वाला चुना और मुझे इसमें कोई भी शिकायत नहीं है। आप देखिए, इधर नज़र दौड़ाइए कि कितना साफ बाग लगता है और जो मेरे सहायक हैं वो सिर्फ पौधों के कैनोपी के आसपास ही कार्य करते हैं। ये देखिए, बिल्कुल पास तक ये काट देता है। थोड़ा इसको दूर रखना है आपको तने से, अगर पेड़ बड़ा हो तो ये दूर रखना है। अगर ये यहाँ पे आ गई, टच हो गई, तो ये इसकी जो छाल है इसको भी छील देगी, जिससे आपको पौधों को। किसान साथियों, इससे पहले मुझे इस पर बहुत खर्चा करना पड़ता था, या तो मैं इस पर इसका पावर टिलर चलाऊं, तो किसान साथियों बार बार आपको ये न चलाना पड़े। मेरा ये एक्सपीरियंस है कि केवल साल में दो बार जब आप खाद लगाते हैं उसी टाइम एक बार इसमें चलाइए, फरवरी में चलाइए और एक जून के महीने में चलाइए, और उसके बाद जो घास उगती है उसे आप ब्रश कटर से काटिए। ये आपकी बचत करेगा, आपकी मैन पावर बचाएगा, आपका पैसे की बचत करेगा और पैसे की बचत भी एक आमदनी होती है। किसान साथियों, मेरे बाग में आठ से नौ प्रकार के अमरूद हैं और इनमें जो मुझे सबसे अच्छा अमरूद लगा है वो लगा है धवल। ये देखिए, ये पिछले वर्ष जून की प्लांटेशन है, ये कितना अच्छा अमरूद है। एक मैं और दिखाता हूँ आपको। ये देखिए, ये पक चुका है और इसको मैं तोड़ लेता हूँ इस अमरूद को। ये ओहो, ये मैंने तोड़ लिया है और ये देखिए, ये कम से कम भी 300 ग्राम का अमरूद होगा। ये धवल अमरूद है और जितने भी लोग मेरे यहाँ आकर इसको खाते हैं तो वो धवल के पेड़ अवश्य लेकर जाते हैं। अगर आपको भी इसके पेड़ चाहिए तो आप मुझसे संपर्क कर सकते हैं। किसान साथियों, फार्म प्रबंधन में बचत सीरीज में ये था पहला भाग ब्रश कटर का। अगले भाग में मैं आपको बताऊंगा कि पावर टिलर के क्या फ़ायदे हैं और आपको ये क्यों रखना चाहिए और किन किसानों को रखना चाहिए। तब तक के लिए विदा लेता हूं। धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।